पर रशिया ने इंडिया को ऑफ़र किया कि वो 25 परसेंट लेस यानी कि 25 परसेंट डिस्काउंट पर उनसे क्रूड ऑयल ख़रीद सकता है। मेरा सवाल ये है कि रशिया अगर इंडिया को ये दे सकता है तो पाकिस्तान तो एक ऐसे मौके पर इमरान खान गए वहाँ पर जिस वक्त के बहुत ही अजीब गरीब सूरत हाल थी।
आप देखिए इंडिया में नरेंद्र मोदी है, वो किस तरह अंदर घुस गया पूरी इंटरनेशनल लीडरशिप के अंदर। वो भले फेक जफियाँ डालता है, वो जो भी करता है, लेकिन वो करता तो है ना कुछ यार। उसने अपना एक इमेज बनाया, ठीक है, और वो अपनी नेशन को आगे लेके ले गया बिकॉज़।
तो दोस्तों ये तो आपने देखा छोटा सा क्लिप, आगे आप पूरा वीडियो देखेंगे। रशिया ने भारत को ऑफ़र किया है कि वो रशिया जो है कच्चा तेल मतलब क्रूड ऑयल है वो भारत को प्रोवाइड करेगा सस्ते दामों पर। तो ये न्यूज़ पाकिस्तान में आई और पाकिस्तान के मीडिया का रिएक्शन आप देखेंगे आगे। इस टॉपिक पर करते हैं वीडियो के अंतिम भाग में बात। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, कमेंट में अपने सुझाव जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।
प्राइम मिनिस्टर साहब से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि रशिया जो है उसने इंडिया को ये ऑफ़र किया है, मैं देख रही थी काफ़ी जगहों पर आया, मैं आपको दिखा भी रही हूँ। रशिया ने इंडिया को ये ऑफ़र की है कि वो क्योंकि उसने यूक्रेन के मामले पर रशिया के ख़िलाफ़ वोट नहीं किया और यूक्रेन को सपोर्ट नहीं किया और उसने अपना एक दोस्ती का हक निभाया, तो इस बिना पर रशिया ने इंडिया को ऑफ़र किया कि वो 25 परसेंट लेस यानी कि 25 परसेंट डिस्काउंट पर उनसे क्रूड ऑयल ख़रीद सकता है। मेरा सवाल ये है कि रशिया अगर इंडिया को ये दे सकता है तो पाकिस्तान तो एक ऐसे मौके पर इमरान खान गए वहाँ पर जिस वक्त के बहुत ही अजीब गरीब सूरत हाल थी, बड़ा क्रूशल मोमेंट कि वो वहाँ पर हमला कर रहे हैं यूक्रेन पर और हमारे वज़ीर आज़म वहाँ पर बैठे हुए हैं। एक मुल्क पर हमला हो रहा है, उसी मुल्क में बैठे हैं जो हमला कर रहा है। इसके बावजूद हमने ट्रिप कैंसिल नहीं किया। ठीक है, हम ये चाहते थे कि ओके जो भी था, तो प्रेसिडेंट पुतिन है उनको पहले तो पाकिस्तान को ही ऑफ़र करना चाहिए था कि आप हमसे 25 परसेंट लेस पर जो है ले सकते हैं, हम आपको डिस्काउंट दे रहे हैं क्योंकि आपने इस मौके पर अब हमारे साथ खड़े हुए। ऐसे ही होता है, इसीलिए तो जाया जाता है कि इस तरह की जो है वो सहूलतें मिलें, हमारे साथ खड़ा हो दूसरा कंट्री। इंडिया को उन्होंने ये ऑफ़र कर दी रशिया ने कि आप हमसे डिस्काउंट पर क्रूड ऑयल ले सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान को ये ऑफ़र नहीं की उन्होंने। इसके बावजूद कि हम उस दिन उनके साथ खड़े थे हमारे वज़ीर आज़म जिस दिन वो यूक्रेन पर हमला कर रहे थे, जबकि इंडिया ने सिर्फ उनको न्यूट्रल रहे, हमने हम न्यूट्रल भी रहे और वहाँ पर विज़िट भी किया, फिर भी उन्होंने रशिया ने उनको डिस्काउंट पर क्रूड ऑयल ऑफ़र किया और हमें नहीं किया। तो वज़ीर आज़म साहब से हम पूछते हैं भाई चलें अगर आप गए तो ठीक है, ओके, हम कहते हैं कि आपकी आप, आप पॉलिसी आपका हक है बनाना, अपनी हुकूमत में आपने बनाई ये वाली पॉलिसी, लेकिन फिर ऐसा तो भी कीजिए कि पुतिन से पूछिए, आप प्रेसिडेंट साहब से पूछिए कि क्यों नहीं आपने हमें ये वाली ऑफ़र दी, हमें भी दीजिए ताकि हमें भी थोड़ी सहूलत मिल जाए। मैं तो कहती हूँ बहुत अच्छी बात है, ठीक है, इसलिए पूछें कि हमें सहूलत मिल जाए और कोई ऐसी हम कोई तनकीद नहीं करे कोई ऐसा सच। तो जनाब किस्सा मुख्तसर ये है कि नो कॉन्फिडेंस वोट पेश हो चुका है और अगले सात दिनों में हमें नज़र आएगा कि इसके ऊपर कोई डेवलपमेंट होगी, यानी कोई इजलास बुलाया जाएगा, जो भी इसमें सूरत हाल नज़र आएगी वो यकीनन आप तक पहुंच जाएगी और हम तक भी खबरें आ जाएंगी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन मैं आपको पहले से ये बता रही हूँ कि इमरान खान जो इस वक्त ये समझ रहे हैं कि वो किसी ना किसी तरीके से इसको इसका कोई तोड़ निकालेंगे तो
और अमेरिका से और ऑस्ट्रेलिया से अपने एम्बेसडर बुला लिए। फिर बाद में जारी बात है, फिर बाइडन ने फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन को भेजा स्पेशली पेरिस और कहा यार कि ये मसला तो हमें इसको ना ये तो ये होती है जब आप दूसरे के ऊपर जब आप इंडिपेंडेंटली प्ले करते हैं। जब आप डिपेंडेंट हो तो आप खान साहब आप तो उधर नहीं जा सके थे, मलेशिया नहीं जा सके थे, ਇੰਨੀ ਕੁ ਤੁਹਾਡੀ ਫੋਰਨ ਪਾਲਿਸੀ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ ਔਰ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹੋ ਪੂਰੇ ਯੂਰਪ ਨੂੰ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ। देखें एज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन और एज ए पढ़े लिखे पाकिस्तानी के तौर पर कि हमें समझना चाहिए कि हमें हमारे इंटरेस्ट किन ममालिक के साथ अलाइंड है। आप देखें इंडिया में नरेंद्र मोदी है, वो किस तरह अंदर घुस गया पूरी इंटरनेशनल लीडरशिप के अंदर। वो भले फेक जफियां डालता है, वो जो भी करता है, लेकिन वो करता तो है ना कुछ यार। उसने अपना एक इमेज बनाया, ठीक है, और वो अपनी नेशन को आगे लेके ले गया बिकॉज एट हैंड घर में बहुत सारी चीजें हैं बेचने के लिए। घर भी कोई बहुत ने पल्ले पल्ले नहीं धेला ते करदी मेला मेला घर आपके देने को कुछ नहीं है इंटरनेशनली। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ ਫਲਾਨ ਢਿਮਕਾਨ इधर उधर। अब जो इमारातीज हैं और जो सऊदीज हैं फॉर एग्जांपल, उन्होंने कहा जी कि हम मजीद ऑयल जो है वो पंप नहीं करेंगे और वो अपनी जो प्लान है वो उसके साथ ही रहेंगे। और उन्होंने जो Organisation of Petroleum Exporting Countries उनको भी बता दिया और और एक और ग्रुप भी है जो कि रशिया लीड करता है उसको बता दिया। सो जो जो एनर्जी अलायंस है रशिया के साथ, जो टॉप ऑयल प्रोड्यूसर्स के साथ, ये बेसिकली ये बेसिकली दुनिया को मॉस्को के करीब ले आया। सो वो ठीक है, वो कहीं हम आपके साथ वोट दे देते हैं, लेकिन कल को हमने कारोबार भी तो करना है, ये तो नहीं है कि हम कारोबार नहीं करेंगे। अब ये देखें कि मज़े की बात देखें कि पुतिन से बातें कर लेते हैं ये मोहम्मद बिन सलमान, मोहम्मद बिन ज़ैद, लेकिन उन्होंने बाइडन से बात नहीं की बिकॉज बाइडन जो है वो थोड़े से अपनी वो वैल्यूज के ऊपर खड़ा हुआ थे। तो ये इमरान खान साहब के लिए मैसेज है कि सर आप अननेसेसरी फ़ोन कॉल अगर आपको नहीं आई तो नो प्रॉब्लम, पहले अपनी कैपेसिटी बिल्ड करें। और मैंने एक मेरी यहाँ पे वीडियो है, अगर आप मेरे होम पेज पर जाएंगे तो आई थिंक 2017 में मैंने एक वीडियो बनाई थी, वो थी मैंने इंग्लिश में बनाई, उसमें आपको मैं पाक अमेरिका ताल्लुकात के ऊपर मैंने बात की हुई है और मैंने आपको क्रक्स बताया कि प्रॉब्लम क्या है और मैंने उसका वे फॉरवर्ड बताया था कि हमें क्या करना चाहिए। अगर मेरे जैसे एक आम आदमी को समझ आ रही है कि वे फॉरवर्ड क्या होना है, तो हमारी रियासत को समझ नहीं आती? बिल्कुल आती है, लेकिन हम करना भी नहीं चाहते और हमारी वो कैपेसिटी भी नहीं है। बहरहाल खैर एनी हो सी ये जो चीज़ें हैं।
ये एक मैसेज है हमारे लिए और ये एक मैसेज है इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए भी, और ख़ासकर इमरान खान साहब ये ना हो जाते जाते हमारे मामला ख़राब कर दें। और अब इमरान खान साहब जो पावर में हैं, सारी दुनिया नहीं पसंद करेगी कि खान साहब जो हैं वो वापस आएँ, बल्कि पाकिस्तानी भी नहीं पसंद करेंगे। मैं तो बहुत सारे पाकिस्तानियों को जानता हूँ जो बड़े खुश हैं इस बात से कि बल्ले बल्ले ਸਾਨੂੰ खान मिले, ऐसा हमें एक पॉपुलिस्ट नेशनलिस्ट लीडर मिला है, लेकिन उन बेचारों को क्या पता हो कि किस तरह आप अपनी डिपेंडेंस क्रिएट करते हैं। तो आप और आप अपनी एलीट को देख लें कि हमले पे हमला हो रहा है पाकिस्तान में और कोई बंदा बात नहीं कर रहा, हमले पे हमला हो रहा है पाकिस्तान में। एक हफ्ते में दो दहशतगर्दी के हमले हो गए और आप सब टॉप हेडलाइंस उठा के देख लें, आपको पता चलेगा कि कोई बंदा जो है वो कंडेम भी नहीं कर रहा, बोल भी नहीं रहा, आवाज ही नहीं आ रही और समझ रहे हैं तो ਸਾਡਾ मसला ही नहीं है, तो पुलिस का मसला है और फौज का मसला है। ये जो है ना, ये this is not something good for the national unity of the country. ये मुल्क की यूनिटी के लिए अच्छा चीज़ नहीं है। ये भले आप इसको स्टडी कर लें और अगर आपने इसको इसी तरह ही रखा होने का ठीक है ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ ਸਾਨੂੰ ਕੀ, तो ये आपको कल को इसके रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे। और इमरान खान साहब के अगेंस्ट तो वैसे नो कॉन्फिडेंस मोशन आया हुआ है और वो तो अभी जिसे कि उन्होंने हमारे पंजाबी में कहते हैं ਭੌਂਤ ਰਹੇ ਨੇ बेचारे, शरीफ आदमी है, नेशनलिस्ट होगा। मैं इमरान खान के वो मैंने I was one of the admirer and supporter of the Imran Khan, लेकिन देखें हम किसी के साथ बंधे हुए नहीं है। हमें अगर किसी की पॉलिसी अच्छी नहीं लगेगी तो हमें तनकीद करनी चाहिए। हमें अगर कोई बुरा लग रहा है किसी बात के ऊपर जो कि हमारे नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है तो उस पर बात करनी चाहिए, क्योंकि हमारा अपना तो पर्सनल कोई ज़ाती इंटरेस्ट तो होता नहीं है। हम तो देख रहे होते हैं कि हमारी स्टेट रियासत पाकिस्तान जो है, दुनिया का कोई लीडर जो भी कर रहा हो उसका स्टेट से कोई ताल्लुक होना चाहिए। और ये जो अब बाइडन साहब ने ਚੰਨ ਚੜ੍ਹਾਤਾ है और कॉल नहीं की अब, और इमरान खान साहब जो हैं वो कह रहे थे ਮੈਨੂੰ कॉल ना करो, वो कॉल लेंਦੇ नहीं, because they know their strength. उनको पता है अगर हमने कॉल नहीं ना ली तो फिर भी कॉल करेगा। अब जो सऊदीज हैं उन जरा मोहम्मद बिन सलमान का पलड़ा थोड़ा भारी हो गया, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान को उन्होंने काफ़ी टफ टाइम दिया, खासकर जब से डेमोक्रेट्स आए हुए थे। उन्होंने कहा जनाब इसने ये कर दिया वो कर दिया। अभी थोड़ी सी वो एक पोजीशन में है जहाँ पे यूएस लॉ मेकर्स भी परेशान होंगे, अब बाइडन भी परेशान होंगे कितने हालात बदल गए हैं कि ये चीज़ें हैं, लेकिन वो सिर्फ इस
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा रशिया और यूरो यूक्रेन के बीच जो अभी चल रहा है वो तो सब कुछ आपको पता है। अब भारत के इस पे क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे, भारत के साथ साथ सारी दुनिया पर इसके क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे, ये तो ये भी आपने सुना होगा। भारत में जैसे गेहूं के दाम बढ़ गए और रशिया, रशिया ने ऑफ़र किया है कि रशिया जो है भारत को क्रूड ऑयल देगा 20 से 25% सस्ते दामों में। तो दोस्तों मेरे हिसाब से तो इंडिया को ये ऑफ़र एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है हम पॉपुलेशन वाइज एक बहुत बड़ा देश है और हम इतना महंगा क्रूड ऑयल नहीं ले सकते हैं अगर वो हमें रशिया से ना ख़रीद कर अमेरिका या सऊदी अरब या दूसरी कंट्रीज़ से ख़रीदना पड़े तो डेफिनेटली ये भारत के हर आम नागरिक को चुकाना पड़ेगा। युद्ध वहाँ पर हो रहा है, इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ रहा है। अगर इस युद्ध से हमें कुछ मतलब सस्ती चीज़ें मिली तो डेफिनेटली हमें लेनी चाहिए, लेकिन ये इतना आसान रहेगा नहीं। आपको पता है कि रशिया के ऊपर अब काफ़ी ज़्यादा पाबंदियाँ लग गई। इवन रशिया में अमेरिका का, जैसे आप समझ, आपको पता होगा ट्विटर हो या फिर सोशल मीडिया अकाउंट हो, व्हाट्सएप, फेसबुक और यूट्यूब या पॉर्न हब, ये चीज़ें बैन हो चुकी हैं। लेकिन इसको लेकर सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन आ रहा है कि भाई रशिया में ये चीज़ें बैन होने से रशिया का बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि वहाँ के लोग इन चीज़ों से डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इनकी आदत पड़ गई होगी, तो अब इससे वो मतलब मुक्त होंगे तो उनकी लाइफ और हेल्दी होगी। इस तरीके के रिएक्शन आ रहे हैं। हालांकि ये तो आप समझ सकते हो कि ये फ़नी वे में बात की गई है, हालांकि ये सच बात भी है। तो भारत को क्या ये ऑफ़र एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आप प्लीज़ comment में अपनी राय दें। और पाकिस्तान हमेशा ये तुलना करता है कि भारत को ये ऑफ़र क्यों दिया गया। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने जब युद्ध हो रहा था तब रशिया का विज़िट किया था और ये और वो इस तरीके की बात करते हैं, तो आप समझ सकते हो कितने इमेच्योर लोग हैं ये। भारत और रूस के संबंध बहुत पुराने हैं। पाकिस्तान अगर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर एक विज़िट में जाकर मतलब ऐसा इम्पैक्ट क्रिएट कर ले जो भारत और रशिया के संबंध हैं वो सत्तर सालों में बने हैं, वो एक विज़िट में हो जाए, तो फिर इनका आप समझ सकते हो मेच्योर कितने हैं ये, और इनका मीडिया भी अगर इस तरीके की बात करता है तो। आपको क्या लगता है दोस्तों, भारत को रूस का ये ऑफ़र स्वीकार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? प्लीज़ comment में अपनी।